दोस्तों अगर आपको भी CID शोर देखना पसंद है और आप CID की ब्यूटी कुईन अंसा सायद यानि की इंस्पेक्टर पूर्वी के फ्यान हैं उनके खुशुरती के दिबाने हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को दिल से लाइक कर दीजिए दोस्तों आज के इस वीडियो मे पाच पाएंगे या नहीं यही आपको जानने को मिलेगा इस वीडियो में और यह एपिसोड जो है बो भी कौनसा एपिसोड होगा बो भी मैं आपको बताने जा रहा हूँ नमस्कार दोस्तों आप लोग देख रहे हैं अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजे और साथ में जो बेल आइकन यानि की जो घंती का बटन है नीचे उसे दबाके और सिलर कर ले ताकि हमारा आने वाले सारे नए वीडियो के जिसमें दोस्तों बोडी महत्वपूर्ण भूमिका रहने वाली है इंस्पेक्टर पूर्वी की इंस्पेक्टर पूर्वी जो है दोस्तों उन्होंने CID जोइन किया था साल 2011 में और 2011 से ही वो CID का हिस्सा बनती आ रही है और काफी सारे अच्छे अच्छे एपिसोड्स भी इंस्पेक्टर पूर्वी ने हम सबको दिये है तो दोस्तों इंस्पेक्टर पूर्वी की पॉपुलरिटी भी इसी बज़ा से काफी ज़्यादा है और काफी सारे लोग इंस्पेक्टर पूर्वी को अपना रोल मॉडल भी मानते हैं क्योंकि वो फिटनेस के मामले में काफ की CRD के members के अलावा जी हां दोस्तों मैं बात कर रहा हूं इंस्पेक्टर पूर्वी की fitness के बारे में तो वो काफी fit रहते हैं इसलिए जो भी action scenes उनको दे जाते हैं वो उनको बखुवी से निभाते हैं अगर बात करें इन्स्पेक्टर पूर्वी के उपर हुषने बाले हमले के बारे में तो दोस्तों यह जो एपिसोड है यह आपको CID के सीजन टू में शायद 17वे एपिसोड में देखने को मिल सकता है 70 एपिसोड जूसमें इन्सपेक्टर पूर्वी एक घने जंगल में अकली जाती है एक बच्ची को ढूनने के लिए जो लापता हो चुकी होती है तो दोस्तो उस बच्ची को ढूनने के चकर में इंस्पेक्टर पूरभी पदने बाले हैं बहुती बड़ी मुसिबत में तो दोस्तो क्या है पूरा मामला यह मैं अगर आपको अभी बता दूँगा तो मज़ा नहीं आएगा आप लोग थोड़ा सा वेट के लिए यह एपिसोड जो है यह आपको बहुत जल देखने को मिलेगा तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही आप लोग नीचे कॉमेंट करके ज़रूर बताएगा कि आप लोग को हमारा विडियो कैसा लगता है और आप लोग से यादी के सेजन टू के लिए कितने एक्साटिट हैं अगर विडियो अच्छा लगा हो तो विडियो को शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करें घन्यवाद